फरवडी 2024 में अभी नेक्स्ट मंथ में आपको नोटिफिकेस्टन देखने को मिल जाएगा पोस्ट कितना आएगा यह यह तो पता नहीं है वीडियो में आज किसी वीडियो हम लोग बात करेंगे गुरूप डी के वैकेंसी कब तक आ सकती है ठीक है 2024 में तो कुछ पॉइंट ह कर रहा है कि कब तक आ सकती है इसका कुछ आइडिया दिया जाए तो 2024 में देखिए वैकेंसी आने का पुड़ा पूरी चांस है ठीक है और उसका रीजन बताएंगो वैसे ही नहीं हम बोल रहे है कि क्यों आने का चांस है और फरवरी में जहां तक इस भी जनवरी चल रहा है आज 21 जनवरी है ठीक है और फरवरी में आपको लेकेंसी देखने को मिल सकती है इसका बहुत तरह कारान है तो अगर आप ALP का त्यारी कर रहे हैं तो आप यह बुक कंसिडर कर सकते हैं ठीक है यह कोस्तन बैंक है ALP का और CBT1 और CBT2 दोनों का ठीक है यह एक्जाम्स जो भी है मतलब कि जितने भी कोस्तन है इसको सॉल्व किया गया है विस्तार से और इसमें जितने भी ट्रेड ट्रेड का कोस्तन है ठीक है तकनिकी ट्रेड का जितने भी ट्रेड का कोस्तन पूछे गया है वो सारे इसमें सॉल्व किया गया है ठीक है पहला कारण हम जो सबसी इंपो एक सेशन और सारी चीज़े तो उसमें 29 तारीक को जो है सो बात होने का मतलब एक बार तो ECR में चेर्मैंसर से बात हुआ था और यहां के जो हमारे यूटूब के टीचर सब है वो लोग बात किये खेख है तो मतलब पोजेटिव बात हुआ था पाकि उसके अभी तक कुछ भी एक्सर नहीं लिया गया कोई नोटिस नहीं दिया गया ठीक है लेकिन और डवलू आर वेस्टरन रेलवे जो मुंबए है ठीक है वहां से आया था नोटिस जिसमें 29 तारीक को बैठा का चेर्मैंसर के साथ और जो भ खुद बोल रहें कि गुरूबडी का वेकंसर आएगा जो आप जो इससे पहले जो सर सब बात किये थे इस यार में चेर्मैन से पटना बोड गये तो उसमें पोजेटिव मतले इस भी बात पर भी बात हुआ था ठीक है तो यह एक मुद्ध है कि उसमें सर बोले थे जो चेर से इंपोर्टेंट है दूसरा बात कि क्यों हम बोल रहें कि वेकंसर ने वाल है यह बहुत इस पर हम एक्स्प्लेंड करेंगे यह बहुत चीज़ समझने वाला है 2018 में वेकंसर यह थी बाससाट हचा नोंसो साथ जिसमां मेरा सेलेक्शन होगा था ठीक है तो उसमें उसका ज पहला जो 2018 में वेकंसर निकला था उसका जोइनिंग हुआ भी नहीं फिर से ग्रूपडी का बाससाट हजार नोंसो साथ जोगी अच्छा पोस्ट होता है खड़ा बहुत कम पोस्ट भी नहीं है फिर भी 2019 में फरवरी 28 फरवरी को न्यू वेकंसर आता है एक लाग तीन हजार का तीन हजार का क्यों क्योंकि 2019 में लोक सवा चुनाओ था ठीक है मार्च में समझे कि लेकंसी आया अठेस फरवरी को आया था नोटिफिकेशन मार्च में उसके लिए अप्लाई मांग रहा था और अगस्त में सोडि मार्च अप्रेल में 11 अप्रेल से अचारसा नहेता उसको मतलब दिखाने के लिए इतना नोटिफिकेशन दिया है इतना रेलवे में करमचारी है या जो भी हो इतना आदमी को जौब दे रहे हैं इसके लिए नोटिफिकेशन पहले निकाला गया जो कि ऐसा नहीं है कि एड़ पॉइंट उस टैम होंको मतलब एक लाग करमचार चुनाव से पहले दिया गया और उसका ज्वाइनिंग जो 2019 में जो हुआ था क्या बोलते हैं उसका एक्जाम हुआ कब जुलाई 2022 में क्यों लेट किया गया उसका एक तो उनको दिखाने के लिए यह हो गया कि करोना आ गया लेकिन और भी बहुत सारे कारण हैं कि जो लोग ले देना नहीं चाह रहे है ठीक है लेट इसलिए क्या गया ठीक है और जब 2022 में मीट 2022 में जुआ है यह एक्जाम हुआ और 2013 में जुन जुलाई 2003 के बाद जो है जोईनिंग देना स्टार्ट किया मतलब कि अभी 6 मत पहले जो है जो है जौइनिंग हुआ है ठीक है तो फिर से ए अब नेक्स्ट मुंथ में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा पोस्ट कितना आएगा यह यह तो पता नहीं होगा लेकिन अच्छा खासा पोस्ट आएगा और नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा और एक तो मतलब यह भी है कि अगर अगले साल उसको नोटिफिकेशन निकालना रहेगा तो क्यों एक साल लेट करेगा अभी निकालेगा क्योंकि एक यह भी उसको विनिफिट मिल जाएगा उसको लोक्सोर चुनाव में तो यह चुनावी मुद्दार रहता है हमेशा ठीक है और यांको तो बिध Пока बने नहीं हम को अगए ऊण्या बश्या उसके लिरा क outrage को सबस्क्राइब ठीक है चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए आपको क्या लगता है इस सारी चीज में कि नोटिफिकेशन आएगा कि नहीं आएगा और इस वारा में आप क्या सुन्सके कोमेंट करके जुरूर बताएगा ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई